Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, इससे पहले मैं आज की वीडियो का टॉपिक आप लोगों के साथ शेयर करूं, I want to ask you one thing. एक ट्रेडर के लिए सबसे बड़ा सेटबैक क्या होता है? आप मुझे comment section में जरूर बताइएगा कि आपके अकॉर्डिंग एक ट्रेडर के लिए सबसे बड़ा सेटबैक क्या होता है, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग एक ट्रेडर के लिए सबसे बड़ा सेटबैक तब होता है जब वो अपनी कैपिटल बर्न कर देता है, जब वो अपना अकाउंट ब्लो कर देता है। That is the biggest setback for a trader. ठीक है, सो आज की वीडियो में, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी ऐसी पांच टिप्स, ऐसे पांच सुजेशंस मैं आपको दूंगी which can help you to protect your capital while taking a trade. क्योंकि एक ट्रेडर की सबसे पहली प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए? अपनी कैपिटल को प्रोटेक्ट करना। अगर आप अपनी कैपिटल को प्रोटेक्ट करना सीख गए ना, then you can be a profitable trader any time. क्योंकि सबसे पहली प्रायोरिटी हमारी यही होनी चाहिए कि हमें अपनी कैपिटल को प्रोटेक्ट करना है, then it will help us to be a profitable trader. So अगर आप सीखना चाहते हैं कि वाइल टेकिंग अ ट्रेड अपनी कैपिटल को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये पांचों की पांचों टिप्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। सो, सबसे पहले बात करते हैं सबसे पहली टिप की। सबसे पहली टिप ये है कि always be patience while taking a trade. होता क्या है, जो इंट्राडे ट्रेडर होते हैं या कोई भी ट्रेडर होते हैं ना, वो क्या होता है, जैसे ही मार्केट ओपन होती है ना, उनकी में ना एक बेचैनी सी होने लग जाती है, ट्रेड लेना है, ट्रेड लेना है, ट्रेड लेना है, कोई ट्रेड नहीं मिल रहा। वो मतलब उनके अंदर ना एक बेचैनी होती है, यार नौ बीस हो गए, नौ पच्चीस हो गए, नौ तीस हो गए, मुझे कोई ट्रेड नहीं मिला, मुझे ट्रेड लेना है। ऑलवेज बी पेशेंस। जब सेट, जब तक सेटअप आपको ट्रेड नहीं देगा, मैं ट्रेड नहीं लूंगा, मैं शांति से बैठूंगा, मैं पेशेंसली वेट करूंगा कि हाँ जब मेरा सेटअप मुझे कोई ट्रेड देगा तब भी मैं ट्रेड लूंगा। अगर आप ये बेचैन हो जाएंगे, आपके अंदर इनपेशेंट हो जाएंगे ट्रेड लेने के लिए, तो क्या होगा, आप रैंडम ट्रेड लेना शुरू कर देंगे, आप फेयर ऑफ मिसिंग आउट के चक्कर में जल्दी ट्रेड लेना शुरू कर देंगे। अगर आप ऐसा करेंगे तो क्या होगा, आपको लॉसेज हो जाएंगे, क्योंकि जब तक आपका सेटअप आपको प्रॉपर ट्रेड नहीं देगा, उससे पहले अगर आप ट्रेडिंग करने की कोशिश करेंगे तो that trade can give you a losses and that can trade can lose your capital. So always be patience while taking a trade, wait for the setup. कोई बात नहीं, अगर अभी ट्रेड नहीं मिला थोड़ी देर बाद ट्रेड मिल जाएगा, और अगर थोड़ी देर बाद ट्रेड नहीं मिला और अगर आज कोई ट्रेड नहीं भी नहीं मिला तो कोई बात नहीं, कल मार्केट फिर ओपन होगी, मैं कल फिर ट्रेडिंग कर लूंगा, मुझे कोई जल्दी नहीं है, but I will do the trading जब मेरा सेटअप मुझे ट्रेडिंग देगा। उसके अलावा और चीज़ें क्या होती है कि ओवर ट्रेडिंग बहुत करते हैं ट्रेडिंग। जो इंट्राडे ट्रेडर होते हैं वो क्या सोचते हैं कि मैं अगर तीन साढ़े तीन तक ट्रेडिंग कर रहा हूँ और मैं पार्ट फुल टाइम ट्रेडर हूँ, मैं सिस्टम के आगे अगर साढ़े तीन तक बैठा हूँ तो मुझे साढ़े तीन तक ट्रेडिंग करनी ही करनी है। ऐसा नहीं होता है, हमें तभी ट्रेडिंग करनी है जब हमारा सेटअप हमें ट्रेडिंग देगा। कई बार मेरे पास कोई फॉलोअर आके कहते हैं, यार मैम आज बड़ी मार्केट बोरिंग थी। मैं कहा, क्यों, क्या हुआ? मैम आज पूरा दिन में सिर्फ एक ही ट्रेड मिला। मैंने कहा, सेटअप के अकॉर्डिंग आपको एक ही ट्रेड मिला? हाँ मैडम, सेटअप के अकॉर्डिंग एक ही ट्रेड मिला, पर मार्केट बहुत बोरिंग थी, ज़्यादा ट्रेडर होने चाहिए। Guys, don't be in hurry to do a trading. अगर आप इनपेशेंटली ट्रेड करेंगे, अगर आप ओवर ट्रेडिंग करेंगे, what will happen? You will blow your capital, you will take a random trade that will give you a losses. So पहला सजेशन मेरा यही है कि while taking a trade, be patience and don't do the over trading. That both thing can help you to protect your capital while taking a trade. दूसरा ट्रिप, दूसरी टिप ये है कि while taking a trade always look for the value stock and in the money option. होता क्या है, जब हम ट्रेडिंग, ट्रेडर ट्रेड करते हैं, इंट्राडे ट्रेडर ट्रेड करते हैं, जो कोई भी ट्रेडर ट्रेड करता है, what they happen, तो अगर उसके बाद दस हज़ार कैपिटल है, उन्हें कोई ऑप्शन बाय करनी है, कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन, वो देखेंगे अच्छा इन द मनी ऑप्शन, यार इन द मनी ऑप्शन तो इतनी महंगी है, मैं तो एक ही लोट ले पाऊंगा। What they do, they buy out of a money option, क्योंकि वो सस्ती है। जितने भी आप इन द मनी ऑप्शन एक ले पाएंगे, उतने हमें आप आउट ऑफ मनी ऑप्शन दो या तीन ले जाएंगे। They do look for the cheap option, they buy extra option. होता क्या है, मान लीजिए चलो, अगर एक, अगर आपका टारगेट हिट हो गया तो आउट ऑफ मनी ऑप्शन आपको प्रॉफिट तो देके जाएगी, but as compare to in the money option profit कम देके जाएगी। और अगर आपका ट्रेड आपका ऑपोजिट पड़ गया, आपका ट्रेड में स्टॉप लॉस हिट हो गया, ऑपोजिट पड़ गया, इन द मनी आप ऑप्शन आपको लॉसेज देके जाएगी बट कम लॉसेज देके जाएगी, और out of the money option as compare to in the money option आपको ज्यादा लॉसेज दे जाएगी। और अगर मार्केट बाई टर्न कंसोलिडेट कर गई तो इन द मनी ऑप्शन में तो कम लॉसेज होंगे और out of the money option zero भी हो सकती है। सो, सस्ते के चक्कर में लोग क्या करते हैं, in the money option buy नहीं करते हैं, हमेशा out of money option buy करते हैं, और आउट ऑफ मनी ऑप्शन हमेशा उनको ज़्यादा लॉसेज देके जाती है as compare to in the money option. So जब भी आप ट्रेडिंग करें always go for the in the money option. अब बात करते हैं स्टॉक्स की। Always go for the value stock. सस्ते स्टॉक्स के चक्कर में मत पड़ो। आपको अगर किसी के पास तीन स्टॉक आए होंगे ना, एक सेटअप के अकॉर्डिंग या कोई स्कैनर के अकॉर्डिंग तीन स्टॉक आए होंगे, वो ये नहीं देखेगा कि किस स्टॉक कौन सा वैल्यू स्टॉक है, किस स्टॉक में कितनी अच्छी वॉल्यूम है, या किसके फंडामेंटल अच्छे हैं, या कौन सा स्टॉक पहले मतलब बैक पहले कितनी अच्छी ट्रेडिंग चलती है, मतलब पहले सेटअप के अकॉर्डिंग कितने अच्छे उसने प्रॉफिट दिए। वो ये देखेगा कि इसमें से सबसे सस्ता स्टॉक कौन सा है।
और वो जब सस्ता स्टॉक लेगा, अगर उसमें वॉल्यूम नहीं होगी तो that stock will take time to reach the target. अगर वो स्टॉक फंडामेंटली अच्छा नहीं होगा तो स्टॉक आपको लॉसेस देके जाएगा। So while taking a trade always go for the in the money option और वैल्यू स्टॉक। सस्ते के चक्कर में मत पड़ो। अगर आप सस्ते के चक्कर में पड़े तो आपको लॉसेस हो सकते हैं। तो second advice is while taking a trade always go for the value stock and in the money option. Third tip, third tip मैं जो देना चाहूंगी that is don't average your losses. होता क्या, हमने कोई ट्रेड लिया, अगर तो वो हमारे ट्रेड हमारे फेवर में चला गया तो अच्छी बात है, अगर वो हमारे ट्रेड अगेंस्ट में चला जाता है तो what traders do, instead of hitting their stop loss, what they do, they keep averaging their position. एक उम्मीद के सहारे कि नहीं यार ये ट्रेड वापस ऊपर जुड़ जाएगा, मेरा प्रॉफिट जरूर बुक होगा। Instead of hitting their stop loss, instead of getting out of their trade, they keep averaging their trade. वो उसमें और पोजीशंस ऐड करना शुरू कर देते हैं, ये सोच के एक उम्मीद के सहारे कि नहीं ये ट्रेड ऊपर जाएगा और मुझे प्रॉफिट होगा। पर होता क्या है, वो ट्रेड ऊपर नहीं जाता है, वो उनके अगेंस्ट चला जाता है। पहले तो उनको एक छोटा लॉस होता है अगर वो स्टॉप लॉस हिट कर देते, बट एवरेज करने के चक्कर में they take up big losses. कल की एग्जाम्पल ले लीजिए, कल सुबह बैंक निफ्टी काफ़ी अच्छा बुलिश था, बट दो बजे क्या हुआ, बैंक निफ्टी ने ऑल ऑफ सडन एक डाउनफॉल ले लिया और छोटा मोटा नहीं, एक अच्छा खासा डाउनफॉल लिया। What people did, जिन्होंने कॉल ली थी, what they they should have get out of the call, they should have hitted their stop loss. But what most of the trader did, उन्होंने क्या किया, उस कॉल को एवरेज कर लिया ये सोच के कि नहीं बैंक निफ्टी ऊपर जरूर जाएगा, और उस कॉल को कैरी भी कर लिया। क्योंकि कल मेरे पास सबसे ज़्यादा व्हाट्सअप आए थे बैंक निफ्टी की कॉल को लेके कि मैम बैंक निफ्टी में हमने कॉल कैरी कर ली, अब कल क्या होगा। मैंने उनसे पूछा why didn't you hit your stop loss, उन्होंने कहा नहीं मैम हमें लगा बैंक निफ्टी ऊपर चला जाएगा इसलिए हमने उस कॉल को नहीं निकाला, हमने उसे कैरी कर लिया। आज उनके साथ क्या हुआ होगा, बैंक निफ्टी और गिर गया। कल अगर वो छोटे लॉस पे निकल जाते, अपना स्टॉप लॉस हिट कर जाते तो उनके एक छोटा लॉस होता। आज they have to face the big loss क्योंकि आज बैंक निफ्टी और गिर गया। सो, हमेशा हमें क्या करना चाहिए, जब भी हम कोई ट्रेड लें हमें अपने स्टॉप लॉस पे अपने ट्रेड को निकाल देना चाहिए instead of averaging our stop loss. क्योंकि अगर हम अपने लॉसेस को एवरेज करेंगे तो हम क्या करेंगे, हम बड़ा लॉस लेंगे, और जब हम बड़ा लॉस लेंगे तो हम अपनी कैपिटल को ब्लो करेंगे। So if you want to protect your capital, always get out of the trade when your stop loss hit. Don't average your losses and don't carry your position in इस उम्मीद के सहारे कि नहीं मार्केट ऊपर जाएगी या एक उसके सहारे कि नहीं यार ये ट्रेड तो प्रॉफिटेबल हो जाएगा। कभी भी उम्मीद से ट्रेडिंग नहीं होती है, हमेशा ट्रेडिंग रूल बेस्ड ट्रेडिंग होती है जो हमें एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बना सकती है। सो अगर आप अपनी कैपिटल को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, always book your losses at stop loss. Don't average your losses. If you average your losses you will face the big losses and that will blow your capital. ठीक है, फोर्थ एडवाइस, फोर्थ एडवाइस जो मैं देना चाहूँगी, ऑलवेज फॉलो द ट्रेंड। अभी मैंने रिसेंटली एक यूट्यूब पे एक यूट्यूबर की वीडियो देखी थी, उन्होंने एक बड़ी अच्छी एग्जाम्पल दी थी कि जब आप पतंग उड़ाते हैं, आप जब पतंग उड़ाते हैं, आप पतंग उसी डायरेक्शन में उड़ाएंगे जिस डायरेक्शन में हवा है। अगर हवा नहीं चल रही होगी तो आपकी पतंग नहीं उड़ेगी, और अगर आप ज़बरदस्ती पतंग उड़ाने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, आपकी पतंग भी फटेगी और आपकी एनर्जी भी वेस्ट होगी। हमें क्या करना है, हमें मार्केट के ट्रेंड को पहचानना है और ट्रेंड के साथ ट्रेडिंग करनी है। अगर हम ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेडिंग करेंगे that will give us a losses. So always do the trade in the trend of the market. Don't try to do the trade opposite of the trend of the market. अगर आप मार्केट के ट्रेंड के साथ चलेंगे तो your trade will be a profitable trade. So fourth advice is always follow the trend. The fifth advice, the fifth advice I want to give you trader की always do your homework before doing the trading. आप एक एग्जाम्पल लीजिए, आप एग्जाम देने जाते हैं, आप बिना पढ़ के तो एग्जाम नहीं दे सकते ना, तो जब भी आप ट्रेडिंग करें आपका होमवर्क ज़रूर डन होना चाहिए। आपने कोई ट्रेड लेना है, आपको पता होना चाहिए कि अगर मैंने अगर इस स्टॉक में ट्रेड लेना है तो स्टॉक के ऊपर कोई बिग न्यूज़ तो नहीं है। अगर आज मैं निफ्टी या बैंक निफ्टी पे ट्रेड कर रहा हूँ तो कोई आज इवेंट तो नहीं है, आज कोई इंटरनेशनल इवेंट तो नहीं है जो मार्केट पे इम्पैक्ट कर सकता है। लोग क्या करते हैं, ट्रेडर क्या करते हैं, सवा नौ मार्केट खुली, नौ दस पे मार्केट सिस्टम ऑन किया, yes we are ready to take a trade. No, आपको एटलीस्ट साढ़े आठ बजे अपना सिस्टम ऑन होना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल मार्केट क्या कर रही है, आज डाउ ने क्या किया, एस जी एस निफ्टी क्या कर रही है, कोई बिग इवेंट तो नहीं है आज, कल कोई यूएस में कोई इवेंट तो नहीं हुआ। अगर मैं कोई स्टॉक में ट्रेड करने जा रहा हूँ, स्टॉक में कोई आज न्यूज़ तो नहीं है, उसका कोई स्टॉक में कोई ऐसे इवेंट तो नहीं है जो स्टॉक पे इम्पैक्ट कर सकता है, या ऐसे स्टॉक जो बैंक निफ्टी या बैंक निफ्टी इम्पैक्ट कर सकते हैं, उन किस, उनमें से किसी स्टॉक का कोई इवेंट तो नहीं है। क्योंकि अगर आपका ये होमवर्क डन नहीं होगा ना, तो अगर मार्केट में आप ट्रेडिंग करते हुए कोई इनमें से कोई चीज़ इम्पैक्ट कर जाएगी ना, that will be a surprise for you and that can give you a losses. So always start your day with the homework. और होमवर्क करने के लिए आपको मार्केट में एकदम से नहीं आना है, नौ दस पे आपको सिस्टम पे नहीं बैठना है। Always sit half an hour before market open so that आप प्री मार्केट एनालिसिस कर सकिए, आपको सारी न्यूज़ पता होनी चाहिए so that you are ready to take a trade. आपका होमवर्क डन है, you are confident to take a trade. So always do your homework before starting the trade.
So this is the five advice which I wanted to give you trader. अगर आप ट्रेडिंग करते हुए अपनी कैपिटल को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो इन पांच एडवाइस को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। ये एडवाइस आपको हेल्प करेंगी आपको कैपिटल को प्रोटेक्ट करने के लिए जब भी आप ट्रेडिंग करें। इसके अलावा गाइज एक मैं एडवाइस देना चाहती थी अपने फॉलोअर्स को। मेरे पास आजकल ना बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है कि मैम मैंने ट्रेडिंग में इतना लॉस कर लिया, मैंने मैंने ट्रेडिंग में इतना लॉस कर दिया, प्लीज़ कुछ ऐसे सोल्यूशन बताइए कि हम अपने लॉसेस कवर कर सकें। सो, उनके लिए मेरे पास एक ही एडवाइस है कि अगर अभी आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं, अगर आप ट्रेडिंग में प्रॉफिटेबल बनना चाहते हैं तो don't think about your losses, start fresh. क्योंकि अगर आप लॉसेस कवर करने के लिए दोबारा ट्रेडिंग करेंगे ना तो you will do the big losses. आप उस लॉसेस को और लॉसेस में कन्वर्ट कर सकते हैं। So don't do the trading to cover your losses, always do the trading to earn fresh and start fresh. So मेरे लिए ये मेरी यही एडवाइस है सब फॉलोअर्स को कि अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो पुराने लॉसेस को भूल जाइए और एक नया शुरुआत कीजिए। और अगर आप नई शुरुआत करेंगे तब भी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाएंगे। अगर आप पुराने लॉसेस को लेके चलेंगे तो आपके ऊपर एक प्रेशर होगा और अगर आप प्रेशर लेके ट्रेडिंग करेंगे तो that can't be a profitable trading. So that's it for this video guys and thank you so much for watching this video guys. और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरा Telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो I give the link in the description box, go and join the Telegram channel. I and one more thing guys, मेरी जो एक स्ट्रैटेजी है Fibonacci strategy, very soon I'm taking a free webinar on that with 3 dot, uh, most probably on uh, this Saturday. I'll share the date and the time in my Telegram channel by tomorrow. So be ready to grab your seat. Uh, that will be a free webinar with 3 dots and on my Fibonacci strategy. And thank you so much guys for watching this video. Bye bye.